हेलो एब्रीवन आज का माले टॉपिक है हाउ टू ड्रॉ और बिल्डिंग प्लैन इन आटो कैड हम लोग जो है रफ पेपेर पे कोई भी प्लैन बनाने के बाद हम लोग कैसे उसको आटो कैड में ड्रॉ करेंगे हम लोग वहीं इस वीडियो में सीखेंगे इसके पहले जो है हम बात कर चुके थें कि हम लोग रफ में कैसे बनाते हैं हाउस द जो है हम लोग इसको 5 step में जो है complete करना है तो हम आपको recommend करेंगे कि आप जो ये plan जो हम जो rough sketch में बनाया हैं आप जो है इसका screenshot ले ले वीडियो से उसके बाद इसको आप जो है practice करें एक बार at least ये वीडियो देखने के बाद हम लोग 59 step में जो पहला step होगा किया होगा हम लोग जो है बस outline या फिर house का आप जो walls है उसको बस draw करेंगे जो house का जितना outline होगा या फिर जो हम लोग उसको यहां पे draw करेंग पहला step हमारा यही होगा जो की outline घो है कुछ इसी तरह का दिखेंगा उसके बाद हम लोग आएंगे कहाँ पर step 2 जब step 2 की बात करें तो हम लोग जो है उसी plan में जो outline बनाने के बाद हम लोग door, window, ventilator और चर्जा को put करेंगे और जो हम लोग का command जो use होगा वो आप देख सकते हैं कितना सारा ही command जो है हम लोग का mostly use होगा उसके बाद step 3 या फिर 3 वीडियो जो हम लोग का रहेगा उसमें क्या रहेगा हम लोग जो है door का naming देंगे window का naming देंगे जो naming step जो होगा हम लोग का step 3 में देंगे 3rd वीडियो में उसके बाद आएंगे 4th वीडियो तो 4th वीडियो में आएंगे तो हम लोग उस वीडियो में सीखेंगे कि bedroom और drawing room, bedroom, kitchen जो भी है, उसका naming जो है कैसे करेंगे, वही 4 वीडियो में हम लोग सीखेंगे तो हम लोग उसके बाद आएंगे हम लोग 5 वीडियो जो लास्ट वीडियो होगा हम लोग उसी वीडियो में सीखेंगे यह हम लोग का plan जो है उसमें जो 물पॉलम कैसे place होगा हम लोग वही उस वीडियो में कीशाउ हम पौलम क्राइब हिसी चलिक है चलिए तो फिर हम लोग छो है step one को start करते हैं तो step one को start करने के लिए हमारा target क्या है हमारा target यह है कि उसका जो outline है हमें उसको draw करना है देखि कि बनाने के कही तरीके हो सकते हैं LINE से भी बना सकते हैं पॉले LINE से भी बना सकते हैं अगर हम लोग एक एक क्लाइन करके खीचें तो हम लोग को तो बहुद टाइम लग जाएगा तो हम लोग को जल्दी बनाना है और आसान तरीके से बनाना है तो हम लोग जो है इस command का use करेंगे तो हम लोग का जल्दी बनेगा ठीक है तो हम लोग लेते हैं अप्रोच तो सबसे पहला काम क्या है इसमें क्या सेट करना है यूनिट सेट करना है तो यूनिट सेट करने के लि यह मिलिमिटर में ही है, उसके बाद हम लोग grid line हडा लेते हैं, तो grid line हडाने के लिए क्या चाहिए, या फिर f7 दाब लीजे, या फिर यहां पर grid का option है, इस grid को भी आप on यहां से off कर सकते हैं, उसके बाद हम चाहते हैं कि ortho भी on हो जाए, तो ortho को लिए f8 दबा सकते हैं, य अब draw करते हैं हम लोग outline, तो outline के सबसे पहला जो start लेंगे, वो यह देख कि हमें पता चला, जो हमने rough diagram बनाया, वो यह देख कि यह क्या है, रेक्टैंगल है, क्या है, 6000 इन्टू, 7005 मिनिट क्या है, एक rectangle है, तो rectangle पहले जो है, हम लोग इसको draw कर देते हैं, तो rectangle draw करने के लि move कीजिए, उसके बाद यहाँ पर देखें, लिखा हुआ है, rectangle specify other corner point, तो हम लोगों ने क्या लिया है, dimension लेंगे, क्यों, क्योंकि हम लोग को उसका dimension पता है, एक rectangle का dimension है, हमको उसको पता है, तो d, enter, उसके बाद क्या लिखा है, specify length for rectangle, तो हम लोग को एक rough diagram है, आप देखें, तो हाँ पर rectangle का क्या है, 6000, into कितना है, अब हम लोग 6000 दे दिए, अब इसके बाद हम लोग enter क्लिक करेंगे, फिर क्या specify width for rectangle, width कितना है, उसका L into B 7500 mm, enter, जैसे ये enter करते हैं, हम लोगों का एक rectangle बन के तयार हो जाता है, वो इस तरह हम लोगों का दिखाता है, लेकिन अभी complete न 6000 into 7500 का जो है, rectangle बन जाता है, अब हम लोगों का क्या काम है, अब हम लोगों जैसे ही देखे, इसके बाद जो है, हम लोगों को आउटर वाल है, जो कि कितना है, 250 mm का आउटर वाल है, है की नहीं, तो हम लोगों जो है, इसको बनाने के लिए क्लिए क्लिए क्लिए, offset ले ले करना, तो क्या ले लेंगे हम लोग, offset command, offset command का क्या है, o enter, कितना distance पर होना चाहिए, 250 आउटर वाल है, तो 250, enter, इसके बाद हम लोग जो select करेंगे object को, देखे लिए करा, select object to offset, ठीक है, क्लिक कीजिए उसको एक बाद, उसके बाद अंदर की तरफ क्लिक करना, ना कि बाहर की बाहर की तरफ करेंगे, तो गलत हो जाएगा, अंदर की तरफ करना है, 250 mm, ठीक है, अब अंदर की तरफ एक single click कीजिए, left click, single click, ठीक है, हो गया, उसके बाद आप जो enter आप दीजे, आपका जो process है, वो वहाँ पे complete हो गया, हम लोग का ये क्या बन गया, outer wall बन गया, बन गया ये क्या है, एक polyline, polyline तो मतलब है कि वो single entity को बना देता है, जो भी 5-6 element को मिल के बनाता है, उसको क्या बोलते है, polyline का क्या है, तीन-्चार line को मिला के वो एक ही line को बना देता है, ठीक है, single entity, तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा, इसको explode करना पड़ेगा, ताकि हम लोगो को जो है हम लोग को रूम बनाने में आसानी पड़े उसको आफसेट करने में आसानी पड़े इसलिए हम लोग क्या करेंगे explode explode का काम क्या है break कर देना हर एक object उसके point point पे जो है उसको break कर देना तो click कर देते हैं हो गया explode अब देखे single entity single entity ठीक है अब जो है पहला bedroom में आते हैं उस figure को देखिए जो आप लोगोंने screenshot लिया और इसको देखिए यह बन गया इसके बाद क्या bedroom है तो bedroom का पहला length क्या है 2687 मतलब इस side से 2687 तो offset लेते हैं क्या हो जागा ओ एंटर कितना लेना है 2687 एंटर यह वाला ठीक है राइट हैंड साइट कर से ले जाके एक प्लिक और एक बार क्लिक कि इसके अब भी तो हो जाएगा आपका process complete ठीक है उसके बाद अब यह वाला क्या है यह जो line है यह वाला क्या है 125 mm को offset जाएगा यहां पर यहां पर इन वाल है अंदर वाला वाल है इन वाल कितना होता है 125 तो ओ एंटर 125 mm का हम लोगों को offset जाएगा offset लेन का क्या है to draw the parallel lines must enter दो जैसे 125 एंटर किये इसको क्लिक किजिए फिर राइट visit है हम लोग डामेविसां क्या होता है in to in dimension होता है तो राइट घंड साइड लेक़ जाएगा अगर लेप्त एंट साइड लेकी जाएगे तो गलत हो जाएगा राइट हेंड साइड लेगे जाएए और एक सिंगल क्लिक कीजिए फिर एंटर क्लिक कीजिए एंटर पर अभी है हो गया ठीक है अब अब दूसरा यह क्या है अब बेडरूम का साइज क्या थे 2687 इंटू 3800 मतलब यह वाला जो लाइन है यह नीचे जो आपसेट होगा इसके जो लाइन है यह कितना ऑपसेट होगा कितना ऑपसेट होगा यह थी एट डबल जीरो तो ओ एंटर कमाड ऐसके बाद जो लाइन का जो डिस्टेंस है वो कितना देहिए अपलो बेडरूम का साइज देखे कितना है 380 इसके बाद हम लोग जो है एंटर करेंगे फिर नीचे साइड में एक सिंगल फ्लिक कीजिए फिर एंटर प्रेस कीजिए प्रोसेस कम्प्लेट ठीक है उसी तरह अब यह वला भी तो वाल है 125 mm का तो ओंटर सेम प्रोसेस 125 ऑफसेट डिस्टेंस एंटर उसके बाद सलेक्ट कीजिए फिर ओफसेट कीजिए नीचे साइड में एंटर होगया अब जो हम लों का रूम बन गया अब जो एक्स्टा एलीमेंट है उसको डिवीट कर देते हैं तकी कन्फूजन नहों तो उस के लिए क्या करना पड़ेगा टी आ डबले एंट क्या करना पड़ेगा उसके लिए कीचन का डामेंशन देखिए क्या है one five double zero into three zero seven five मतलब यह जो left यह जो right hand size में हम लोगे हम लोगे का line जो हमें selection हुआ है उसको जो है हम लोगें को offset करना है कितना one five zero zero कितना offset करना है one five zero zero तो offset ले लेते हैं यहां से कुछ करने रहे हैं सिंपल क्या कमांड के उज़ कर रहे हैं ओफसेट क्या कर रहे हैं ओफसेट आप कितना जाएगा इसके बाद एक सिंगा क्लिक कीजे फिर एंटर प्रेस कीजे ठीक हो गया अब इसका भी तो वाल जाएगा ना यह जो लाइन है अब इसका भी तो वाल जाएगा कितना जाएगा वाल 125 वो एंटर 125 एंटर उसके बाद फिर कितना जाएगा बाहर की तरफ या अंदर की तरफ किचन के बाहर या अंदर तो बाहर की तरफ जाएगा इन टु इन डामेंशन होता न, तो बाहर की तरफ जाएगा, एंटर, फिर एंटर प्रेस कीजिए, हो गया, अब जो एक्स्टा ऐलेमेंट से यह बज़ गया है, इसको ट्रिम किए कर दीजे, टी आर, डवल एंटर, उसके बाद इसको सेलेٹ खरके, ट्रिम कर दीजे, हो गया, उसके बाद, अब क्या है, हम लों का बात्रूम बचा, है की ने, बात्रूम बचा. तो बात्रूम के लिए क्लिए का है, elemmy क्या है, 1500, मतलब ये वाला जो line है, 1500 में offset जायगा, ये वाला line देखिया, 1500 में offset जायगा, ये वाला, तो o enter, कितना जायगा, 1500, offset, यह क्लिक किया, सलेक्ट किया, और किधर सेट करना है, राइट हैं अंदर की और क्लिक, एंटर, कम्पेट, अभ यह भी कितना उफ सेट जाएगा, 125, क्यूं वाल लगा है, लगाए कि नहीं, तो ओ एंटर, कितना हो जाएगा, 125, ठीक है, उसके बाद, अभ यह वाला भी तो ला ऑफसे डिस्टेंस 1200 एंटर फिर यह सेलेक्ट कियें फिर यह बाहर की तरफ ठीक है हो गया उसके बाद इसका भी वाल जाएगा कितना जाएगा 125 वो एंटर 125 आप देखी कैसे सॉल्व कर रहे हैं हम लोग सोच कैसे ने बस सिंपल ऑफसेट का यूज करके जो है हम लोग इतना स अब यूज नहीं है ठीक है हो गया अब जो है हम लोग का बन गया क्या बन गया देखिए दो बेडरूम बन गया एक हॉल बन गया एक किचन बन गया बातरूम बन गया अब जो है हमना यहां पर डी डीवन डीटू लिखा हुआ है इसको भी यहां पर यूज में ले लेते है अब जो D1 है जो D है इस रूम के दोनों रूम पे जो D है बेडरूम पर जो दर्वाजा है कितना हम लिए है 1,000 लिए है मतलब इस लाइन से जो है हम उपसेट लेना पड़ेगा कितना 1,000 देखे इस लाइन से O, enter कितना लेना पड़ेगा 1,000, enter इसके बाद फिर ये बाहर वाले से इधर जाएगा ठीक है उसी तरह सेम सेम इधर से भी आएगा ये वाले से भी इस तरफ से भी तो o enter कितना होगा 1000 1000 एंटर फिर इसको सेलेक्ट करके लेप्ट हैंड लेकिजाई एंटर और एक बार एंटर क्लिक कीजिए अब जो है बचे-खुची LINE हम लोग हटा देते हैं तो कैसे हटेगा P.R. double enter और एक बार इंचर इसके बाद इसको ट्रिम कीजिए 겨 में इसको सेलेक्ट करके स्ट्रिम कीजिए इसको भी सलेट करके स्ट्रिम कीजिए हम लोगा है अब बातरूं का वाल देख लेते हैं बातरूं का वाल क्या है डीवं कितना लिए हैं 750 बून लिए 750 मतलब इस लाइन से जो है हम लोगा 750 ऑफसेट जाएगा तो कितना लेंगे 750 ऑफसेट हो हुँ Contact 750 इसके बाद पिर इसको इधर लेके जाएंगे और फिर एंटर क्लिक करेंगे हो गया पिर ठ्रिम कर दीजिए ठीय वाला जाओं जाएगा ट्रिम अबाते हैं किचन थीकर के किचन का दोर D1D1 लिना और D1 किटना 750 सेम मतलब यह वाला अफसेट जाएगा Анाज फिल रहला ने होगगा क्लिक कर देना है सिंगल क्लिक ठीक है फिर एंटर प्रेस किजिए कम्प्लीट अब जो है इसको ट्रिम कर देज़े टी यार डबल एंटर अब अन्यूजवल चीज जो है हटा दीजिए उसी के बाद अब हम लोग का क्या है यह वाला लाइन यह वाला हम लोग फिटू देना है और दीटू कितना लिए हैं डाइग्राम में देखें दीटू कितना लिए हैं 1200 मतलब यह वाला जो लाइन है यह वाला इसको क्या करेंगा इधर हम लोग जो है आपसेट करेंगे कितना 1200 ठीक है किने 1200 करेंगे तो ओ एंटर कितना जाएगा आपसेट 1200 एंटर अब राइट है को और इस लाइन को तो एक्स्टेंड कर दीजिए इसको भी जो है एक्स्टेंड कर दीजिए अब क्या यहां पर यूज होगा ट्रिम इसको हटाने के लिए यहां पर क्या होगा टी यार डबल एंटर सेलेक्ट कीजिए ट्रिम कीजिए इसको भी ट्रिम करके हटा दीजिए यह भी हट जाएगा तो देखिए यह जो है आपका जो हम लोग डूं давно किया और वाल का आउटलाइन बन गया उसके बाद हम लोग इसमें डोर ओर विंड लगाएंगे इसके नेक्स्ट वाले वीडियो मे हम लोग जो है next video यहीं से start करेंगे ठीक है तो आप लोग जो है इसको यहां तेक प्रैक्टिस कीजिए इसके बाद हम लोग जो है next video में part 2 में उसको check करेंगे थैंक यू